कि ये वोटों की गिंती जो है दस बज़े से शुरू होगी अब गिंती शुरू होगी उसके बाद में बारा एक बज़े तक अनुमान है कि कॉंग्रेस पाठी का अगला राश्ट्रिय अध्यक्ष कौन इस सवाल का जवाब मिल जाएगा बढ़ते आगे जैपुर की चौमू नगरपालिका से खबर है यहां नगरपालिका में इन दिनों किस्सा फाइल्स का चल रहा है सरकार ने आमजन के हितों को ध्यान में रखे कर प्रशास्तन शोहर गाओं के शोहर अभियान चलाया ताकि हर व्यक्ति को आसानी से अपनी भुकंड का पट्टा मिल जाए लेकिन यहां तो सरकार की प्रशास्तन शोहरों के संग अभियान को पलीता लगाया जा रहा है चौमू नगरपालिका में फाइलों का किस्सा आखिर कहां गायब हो गई पट्टों की फाइल कौन सच्चा कौन जूटा लोग नगरपालिका के चक्कर काटने को मचपूर चौमू नगरपालिका में आवीधन करने के बाद पट्टे की फाइल ही गायब हो गई नगरपालिका के अधिशासी अधिकारी देवेंद्र जिंदल ने बादचीत में बताया कि एमपावर्ड कमेटी के माध्यम से स्विक्रित हुई पाँच फाइले चेर्मेन विश्नू सैनी को बिजवाई गई लेकिन चेर्मेन सहब ने वापस नहीं लोटाई वहीं चेर्मेन ने कहा कि मेरे पास एक भी फाइल नहीं है इधर चेर्मेन की पत्रावली रिश्रीब करने वाली महिला कार्मिक सुधा ने अधिशासी अधिकारी के नाम पत्र लिख कर बताया कि 34 पत्टा पत्रावली मेरे द्वारा में चेर्मेन विश्नु सैनी को सुपोर्ट की गई लेकिन चेर्मेन ने 29 पट्टा पत्रावली ही मुझे वापस दी पांच फाइले आज तक मुझे नहीं दी गई लेकिन अब पांच फाइलों के लिए चेर्मेन विश्णू सैनी लगातार मना कर रहे है इन फाइलों को लेने के लिए आदिशासी अधिकारी देवेंद्र जिंदल ने चेर्मेन को कई बार पत्र लिखती है उन्होंने स्वायत शासन विभाग को भी पत्र लिखे हैं लेकिन अभी तक फाइले इयों को नहीं लोटाई गई है कॉंग्रेस के पार्शद ने भी चेर्मेन पर गमभीर आरोब चड़े है इधर पट्टे के लिए आवेदन करने वाले लोग नगरपालिका के चकर काटकर ठक गए है अधिशासी अधिकारी और सुधा शर्मा के पत्रों को पढ़कर लगता है कि फाइले चेर्मेन के पास है और चेर्मेन ये फाइले देना नहीं चाहते इसके पीछे क्या राज है या तो चेर्मेन साब खुद जाने इधर शेहर में चर्चा इस बात की है कि अधिशासी अधिकारी देवेंद्र जिंदल और चेर्मेन के बीच लंबे समय से अनबन चल रही है यो देवेंद्र जिंदल किसी भी सूरत में चेर्मेन की कटपुतली बन कर काम नहीं करना चाहते हैं इसलिए यह फाइले रोकी जा रही हैं लेकिन चेर्मेन और यो की आपसी लडाई में शेहर की जनता का अहित हो रहा है कॉंग्रेस के पार्शद भी चेर्मेन की कारेशेली पर सवाल उठा रही है उदर भाजपा पारशद बाबुलाल यादव ने कहा कि चेर्मेन की कारेशेली से शेहर की जनता परिशान है चेर्मेन इन फाइलों को दबा कर वसूली करने की फिराक में है अधिशासी अधिकारी के सामने अब चेर्मेन की दाल गलती नजर नहीं आ रही है इसलिए ये फाइले दबा रखी है सवाल जो उठ रहे हैं वे ये हैं कि आखिरकाल अगर ये फाइले अधिशासी अधिकारी के पास नहीं है और चेर्मेन के पास नहीं है तो हैं कहां क्या जमीन खा गई या आसमान निगल गया अब ये जाँच का विशाय है जब इस पूरे प्रकन की जाँच होगी तो परते खुल कर सामने आएंगी लेकिन जरुआत इस बात की है कि अधिकारी और जनपरतिदी दोनों मिलकर एक सामझसे के साथ काम करें तो सहर की जनता का हित होगा प्रदीप सोनी जी मेडिया चोमू जैपूर